पूरे विश्व में जिन जिन लोगों को ये लगता हो कि असत्य की राह पर आगे बढ़कर, अधर्म की राह पर आगे बढ़कर, अन्याय की राह पर आगे बढ़कर, अराजकता, अमानवीयता को ओढ़कर, हिंसा, दंगा, फसाद, मार काट, खून खराबा, अशांति या बेईमानी की राह पर आगे बढ़कर, या फिर अहंकार, दंभ, द्वेष, ईर्ष्या आदि नकारात्मकताओं को अपने जीवन में समाहित करके खुद का या अन्य लोगों का कल्याण करना संभव है तो ये सोचना बेकार है, ये सोचना व्यर्थ है। ऐसा हो ही नहीं सकता। इन राहों की ओर आगे बढ़कर न खुद का न किसी अन्य का कल्याण किया जा सकता है। इन राहों को स्वीकार करके तो खुद के साथ पूरे समाज का, पूरे विश्व का पतन ही हो सकता है। और जब तक इन राहों से विमुख होकर, इन राहों से दूर होकर, इनके विपरीत जाकर सत्य की शरण में, न्याय की शरण में, धर्म, ईमानदारी, मानवता, शांति, अहिंसा, ईमानदारी, सरलता, सादगी, निश्चलता, निर्मलता आदि जैसे गुणों को अपने जीवन में समाहित नहीं किया जाएगा, तब तक कुछ भी सोचना या कुछ भी सकारात्मक करना संभव नहीं है।
इन वक्तव्यों के सीधे सीधे उदाहरण समाज में आसानी से खोजे जा सकते हैं, पाए जा सकते हैं, पहचाने और परखे भी जा सकते हैं। यदि दुनिया में अनेकों उलझने हैं, अनेकों समस्याएँ हैं, अनेकों जटिलताएँ अनेकों नकारात्मकताएँ हैं तो ये सब हमारी सक्रिय मानसिकता के कारण, सक्रिय सोच के कारण ही है। यदि सोच को वृहद रूप दे दिया जाए, सोच को विस्तृत रूप दे दिया जाए तो खुद का और अन्य लोगों का भी कल्याण सुनिश्चित हो जाएगा।